हेलो डियर स्टूडेंट्स, बच्चों, GK सब्जेक्ट में आप पढ़ रहे हैं अभी साइंस पार्ट। तो आप अपनी GK की टेक्स्ट बुक और नोटबुक निकालिए और साइंस पार्ट के अंदर हम जो चैप्टर आज पढ़ेंगे वो है The Blue Planet. The Blue Planet, blue planet किसे कहा जाता है? आपके सोलर सिस्टम में बहुत सारे प्लैनेट हैं, उसमें एक अर्थ भी है जहां हम रहते हैं। तो पृथ्वी को, जिस पृथ्वी पे हम रहते हैं, अर्थ पे हम रहते हैं, उसे ब्लू प्लैनेट भी कहा जाता है। ब्लू यानी कि नीला, और इसे नीला क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पर बहुत सारा पानी है। हाँ, ठीक है। और समुद्र कैसा होता है? नीला दिखाई देता है समुद्र, इसी वजह से। और समुद्र यहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में है। तो अंतरिक्ष से हम, स्पेस से जब हम पृथ्वी को देखते हैं तो वो कैसा दिखाई देता है? वो नीला दिखाई देता है, इसलिए हम इसे ब्लू प्लैनेट कह, कहते हैं। Earth is the only known planet that supports life. अभी तक हम जो जानते हैं, साइंटिस्ट जो जानते हैं कि पूरे स्पेस में एक ही प्लैनेट है जहाँ पर जीवन है। हो सकता है कि दूसरे प्लैनेट्स में भी हो जीवन, लेकिन अभी तक हमको जो जानकारी है तो वो यही है कि हमारी पृथ्वी में ही जीवन है। It is the third closest planet to the sun. तीसरा, ये तीसरे नंबर पे आता है सन, यानी कि जो, अ, सूरज है उसके नज़दीक ये तीसरे नंबर पे आता है हमारा पृथ्वी। ठीक है, थर्ड नंबर पर है। टिक the correct statement. यहाँ पे कई सारी स्टेटमेंट दी गई है फर्स्ट से लेके ट्वेल्व तक। इसमें से कुछ सही है और कुछ गलत है, कुछ राइट है, कुछ रॉन्ग है। हमने क्या करना है, जो सही है उसके आगे टिक करना है, ओके, और बाकी को दूसरे को छोड़ देना है। तो देखिए फर्स्ट क्या दिया है, Earth is one of the four gas, one of the four gas planet in the solar system. ये कह रहे हैं कि जो अर्थ है, जो हमारी पृथ्वी है, वो एक, अ, जो चार गैस प्लेनेट है पूरे सोलर सिस्टम में, अ, इन द सोलर सिस्टम, पूरे सोलर सिस्टम में जो हम, जो चार गैस के प्लैनेट्स हैं उनमें से एक है हमारी पृथ्वी। क्या ये सच है? नहीं।
हमारी पृथ्वी में गैस इतनी ज़्यादा नहीं है कि उसे गैस प्लेनेट कहा जा सके। क्या नहीं है? इतनी गैस नहीं है। यहाँ पर क्या है? लिक्विड है, पानी है, पानी ज़्यादा है, इसलिए ये गैस प्लेनेट नहीं है। ओके, तो ये राइट ऑप्शन नहीं है, <clears throat> इसको हम छोड़ देंगे। सेकंड देखिए, Earth was formed about 4.6 billion years ago. अब देखिए, अर्थ फॉर्म हुई थी, यानी कि ये इस पृथ्वी का जो जन्म हुआ था वो कब हुआ था? 4.6 बिलियन ईयर्स एगो, बहुत साल पहले, यानी कि ये एक, अ, इतने साल पहले, 4 बिलियंस ईयर्स पहले, 4.6 बिलियन यानी कि साढ़े चार बिलियंस पहले, बिलियंस ईयर्स मतलब बहुत कई, अ, हज़ार लाखों साल पहले, अ, इस पृथ्वी का जन्म हुआ था। तो कितने साल पहले हुआ था ये एग्जैक्ट टाइम इन्होंने दिया हुआ है यहाँ पर, कितना दिया है? 4.6 बिलियन ईयर्स एगो। तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है। ये आपको लर्न भी करना है, याद रखना है कि हमारी पृथ्वी कब फॉर्म हुई, हमारी पृथ्वी का जन्म कब हुआ, तो 4.6 बिलियन ईयर्स एगो। ओके, तो इसके आगे आप टिक कर देंगे। नेक्स्ट देखिए, Earth is the Earth is at a distance of 2 A U from the sun. हमारी जो पृथ्वी है उसे वो कहा, उसे कहा जा रहा है कि जैसे मैंने अभी पहले आपको बताया था कि सन से कितनी डिस्टेंस पर है, कितने नंबर पर आती है, पहले नंबर पे आती है, दूसरे पे, तीसरे पे, दूसरे पे, या तीसरे पे, या फिर चौथे नंबर पे। तो आपने सबसे पहले पढ़ा था कि, अ, थर्ड क्लोजेस्ट, क्या लिखा हुआ है, third closest planet to the earth, लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है, सेकंड, इसलिए ये गलत है, तो इसको हम छोड़ देंगे। फोर्थ देखिए, Earth tilts on its axis at an angle of 23.5 degree. बच्चों देखिए कि हमारी जो पृथ्वी है उसको अगर हम सीधे एंगल से देखें तो हमें वो तिरछी नज़र आएगी, टिल्ट है। Earth tilts on it axis, वो अपनी धुरी से थोड़ी सी, अ, टिल्ट हो रखी है, थोड़ी तिरछी हो रखी है। और किस एंगल पर तिरछी हो रखी है, वो हो रखी है, एंगल क्या है, 23.5 डिग्री।
यानी कि आप देखिए ये एंगल होता है, देखिए मैं आपको बताऊँ कि ये एक सीधी लाइन होती है और ये जो जब सीधी ऊपर लाइन होती है तो इसे 90 डिग्री कहा जाता है। यानी कि ये जो एंगल होता है सीधा एंगल, तो ये 20, ये 90 डिग्री का एंगल होता है, इसे 90 डिग्री का एंगल कहा जाता है। तो ये कितना, कितने पे झुकी हुई है, कितनी डिग्री झुकी है ये पृथ्वी? ये झुकी हुई है 23, तो 23 आएगा लगभग लगभग यहाँ इतना। तो पृथ्वी जो है अपनी धुरी से, अब आप ये समझिए कि ये पृथ्वी है, ये पृथ्वी है, ठीक है। तो ये इसका सीधा, सीधी धुरी है, यानी कि ये क्या है इसकी, ये एक्सिस है। और ये कितनी, ये अपने पॉइंट से कितनी झुकी हुई है, ये इतनी झुकी हुई है, यानी कि ये थोड़ा सा इधर को झुकी हुई है। और कितनी झुकी हुई है ये, 23 डिग्री, 23.5, यानी कि साढ़े तेईस डिग्री अपनी एंगल पर ये झुकी हुई है, टिल्ट हो रखी है। ओके बच्चों, तो पृथ्वी अपनी धुरी से थोड़ा सा तिरछी है। कितनी तिरछी है, 23.5 डिग्री। ओके, तो ये बिल्कुल राइट है, इसको हम राइट टिक कर देंगे। फिफ्थ देखिए, Earth doesn't have any rings. Earth की कोई रिंग्स नहीं है। क्या है कि बहुत सारी, बहुत सारे प्लैनेट्स इस सोलर सिस्टम में ऐसे घूम रहे होते हैं जिनकी अपनी रिंग्स होती हैं। रिंग्स कैसी होती हैं? ये प्लैनेट है, ये एक पृथ्वी है, तो इसके बाहर, इसके बाहर ऐसे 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 करके कुछ रिंग्स होती हैं, हर प्लैनेट की होती है। तो क्या पृथ्वी की है? नहीं, पृथ्वी की कोई ऐसी रिंग्स नहीं है। ओके, तो ये बिल्कुल राइट है। अब देखिए सिक्स देखिए, Earth surface is split into plates which floats on a hot liquid core. क्या है कि अर्थ का जो इस सरफेस है, यानी कि जो सतह होती है, जैसे ये अर्थ है तो ये इसकी मान लीजिए कोई भी एक सतह ले लीजिए आप, ठीक है, तो ये क्या है, ये फ्लोट हो रही है, यानी कि ये तैर रही है हॉट लिक्विड में। ये कहा जा रहा है कि यहाँ पर एक कोई हॉट लिक्विड है, यानी कि गर्म पानी है या कोई भी लिक्विड है, उसमें फ्लोटिंग मोड में है ये, यानी कि ये तैर रही है। तो क्या ऐसा है? क्या हमारी पृथ्वी तैर रही है किसी हॉट हॉट लिक्विड में? नहीं, तो ये रॉन्ग है, इसे हम छोड़ देंगे। सेवन पे आइए, liquid sorry earth earth is the densest planet in the solar system.
तो क्या जो अर्थ है क्या वो डेंसेट प्लैनेट है हमारे सोलर सिस्टम का? डेंसेट का मतलब होता है कि बहुत ही, अ, एकदम, अ, घना, यानी कि, अ, जिसमें बहुत बहुत ज़्यादा डेंसिटी जिसकी बहुत ज़्यादा है, यानी कि जो बहुत, अ, घना है, यानी कि जिसके आसपास बहुत से, अ, प्लैनेट्स घूम रहे हों या जो घिरा हुआ हो, पूरी, अ, पूरी पृथ्वी हमारी घिरी हुई है आसपास के, अ, जो सोलर, अ, एलिमेंट्स होते हैं, क्या उनसे घिरी हुई है? तो, अ, ये है, अ, यस, ये घिरी हुई है। इसके आसपास क्या है? इसके आसपास बहुत सारे ऐसे, अ, अ, जो सैटेलाइट्स होते हैं, जो उपग्रह होते हैं, जो आसपास के छोटे-छोटे प्लैनेट्स होते हैं, वो इसके इर्द गिर्द जो है वो घूमते रहते हैं। तो ये डेंसेट्स हैं, ये बहुत ही घना हमारा, अ, हमारा जो प्लेनेट है ये काफ़ी डेंसेट है, काफ़ी घना है। ओके, तो इसको हम क्या कर देंगे, राइट टिक कर देंगे। नंबर एट्थ पे आइए। You would weight less at the equator than at a pole. अब देखिए, आ, हमें, हम जब एक, आ, किसी एक पोल पर होते हैं, पोल क्या, क्या पोल किसे कहा जाता है? देखिए अब इसे, इसे समझने के लिए आप ये एक मान लीजिए पृथ्वी है, तो कोई भी इसका एक पोल यानी कि इसे कहा जाता है नॉर्थ पोल और इसे कहा जाता है साउथ पोल। तो एक इक्वेटर लाइन होती है, मान लीजिए ये एक इक्वेटर लाइन है, ठीक है। इसको आप इस ये आप साइंस जब आप आगे पढ़ेंगे या जब जियोलॉजी पढ़ेंगे, इस तरह के जब सब्जेक्ट आप आगे पढ़ेंगे तो आप इसको डिटेल में पढ़ पाएंगे। तो अभी मैं आपको बहुत ही संक्षिप्त में बता देता हूँ कि इस तरीके से, अ, ये, अ, ये नॉर्थ, नॉर्थ पोल होता है, ये एन, एन यानी कि नॉर्थ पोल, और ये साउथ पोल, नीचे का जो पोर्शन होता है ये साउथ पोल कहा जाता है। तो जब हम यहाँ पर होते हैं तो, अ, हम यहाँ पर वेट जो होता है, वेट हमारे वेट कैसा हो जाता है हमारा, ये वेट लेस हो जाता है। यहाँ पर वजन कैसा होता है, किसी भी, अ, चीज़ का वजन यहाँ पर कम हो जाता है। तो क्या ये बात सच है? ये बात बिल्कुल, अ, सही है। This is right. Next देखिए, Earth has an atmosphere containing 23% oxygen. जो अर्थ के, हमारी जो पृथ्वी में जो एटमॉस्फेयर है, यानी कि आसपास जो भी वातावरण है, जो भी जलवायु है, वो कंटेन करता है कितना परसेंट ऑक्सीजन? 29%। क्या इसमें 29% ऑक्सीजन है हमारी पृथ्वी में? हमारी पृथ्वी का जो एटमॉस्फेयर है, जो जो पानी है, जो हवा है, उसमें हमारी पृथ्वी में कितना परसेंट, देखिए दो तरह की गैस यहाँ पर पाई जाती है मोस्टली, ऐसे तो बहुत सारी गैस है लेकिन मोस्टली दो परसेंट, दो प्रकार की गैस हमारी पृथ्वी में पाई जाती हैं। वो है एक तो ऑक्सीजन और एक, एक है कार्बन डाइऑक्साइड। तो हम जो सांस लेते हैं बच्चों, हमारी पृथ्वी में हम जो सांस ले रहे हैं उसे कहा जाता है ऑक्सीजन, और जो हम सांस छोड़ते हैं वो क्या होती है? Carbon dioxide. तो हमारी पृथ्वी, हमारी पृथ्वी में जो ऑक्सीजन है क्या वो 29% है? नहीं, 29% नहीं है। तो इसे हम छोड़ देंगे, इस ऑप्शन को हम छोड़ देंगे। ओके, नेक्स्ट पढ़ते हैं 10 पर, sorry 10, Earth has a molten inner core majorly made of iron. हमारी पृथ्वी का जो अंदरूनी जो हिस्सा है, यानी कि हमारी पृथ्वी के भीतर अंदर एक बहुत सारा पार्ट है, बहुत सारा हिस्सा है जो किस चीज़ का बना हुआ है? आयरन का बना हुआ है, मेड ऑफ आयरन। अंदर जो कोर इनर जो मेन हिस्सा अंदर पृथ्वी में, में जो आ, हमारी बहुत सारी जो खदान होती हैं, बहुत सारे जो पहाड़ होते हैं, उसके अंदर क्या पाया जाता है? लोहा पाया जाता है, आयरन की बनी हुई होती है वो। तो ये बात सच है कि झूठ है? ये है बिल्कुल सही। आपने देखा होगा लोहा, लोहा बहुत सारी जगह पाया जाता है पृथ्वी में, ठीक है। तो आयरन, आयरन यानी कि लोहा, तो आयरन हमारी पृथ्वी में काफ़ी सारी मात्रा में है। ओके, ये बिल्कुल सही है। इलेवेंथ देखिए, Earth oldest spot is E L Azizia Libya. इसका जो एक पृथ्वी में जो सबसे पहला जो हिस्सा है वो लीबिया में है। जो, जो सबसे पहले जो अस्तित्व में आया जो हिस्सा, जैसे कि कोई भी पार्ट जो पृथ्वी में जो जहाँ पर जीवन जहाँ पर बना है, तो वो कहाँ पर है? वो है, इन्होंने लिखा है लीबिया में। तो क्या लीबिया में बना है जीवन सबसे पहले? नहीं, ये बना था अफ्रीका में। ओके, तो ये बिल्कुल गलत है, इसको हम छोड़ देंगे।
ट्वेल्थ आई ट्वेल्थ आप स्टेटमेंट देखिए। 300 million year ago, 300 million years ago there was one massive supercontinent called Pangaea. Pangaea एक सुपर कॉन्टिनेंट, एक जगह बनी थी, सबसे बड़ा, सबसे बड़ी जगह सुपर कॉन्टिनेंट, यानी कि कॉन्टिनेंट किसे कहा जाता है? जो समुद्री सतह से जो ऊपरी का हिस्सा, ऊपर का, ऊपर उठा हुआ हिस्सा होता है। तो ऐसा सबसे बड़ा सुपर कॉन्टिनेंट पहले कहाँ बना था और उसका नाम क्या था? यह है पेंगिया। पेंगिया ऐसा सुपर कॉन्टिनेंट यानी कि समुद्री सतह से जो सबसे ऊपर आया हुआ पृथ्वी का हिस्सा था, जमीन का हिस्सा था, उसे सुपर कॉन्टिनेंट कहा जाता है। और ये कितने साल पहले हुआ? 300 million years ago, 300 million, million years ago ये हिस्सा, जमीन का हिस्सा समुद्री तल से ऊपर उठा था। तो ये सही है कि गलत? ये बिल्कुल सही है। आपको ये चीज़ें लर्न भी रखनी है। तो जो जो टॉपिक, जो जो स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है वो हमने क्या किए हैं बच्चों, अपनी नोटबुक में लिखे हैं। आपने भी इनको आ, ऐसे सेवन टॉपिक्स हैं, जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने क्या किया था, स्टेटमेंट नंबर सेकंड बिल्कुल सही है, स्टेटमेंट नंबर फोर बिल्कुल सही है, स्टेटमेंट नंबर फाइव बिल्कुल सही है, स्टेटमेंट नंबर सेवन और स्टेटमेंट एट बिल्कुल सही है, स्टेटमेंट नंबर टेन बिल्कुल सही था और स्टेटमेंट नंबर ट्वेल्व बिल्कुल सही था। तो जो जो स्टेटमेंट सही है उनको हमने क्या किया, अपनी नोटबुक में राइट डाउन कर दिया, लिख दिया। तो आपको भी इसी तरीके से वो स्टेटमेंट, सारी स्टेटमेंट अपनी करेक्ट स्टेटमेंट जो है वो अपनी नोटबुक में लिखनी है। तो ये सेवन स्टेटमेंट्स है जो बिल्कुल करेक्ट है, तो आपने भी इनको क्या करना है, अपनी नोटबुक में लिखना है और लिखने के बाद इन सेवन टॉपिक्स को, सेवन स्टेटमेंट को लर्न करना है। इसमें से तो हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ पूछा जाएगा आपके एग्जाम में, ठीक है। इसलिए आपको इन सेवन स्टेटमेंट को अच्छे से लर्न करना है, लिखना है और लर्न करना है। ओके बच्चों, तो ठीक है, आप इसको, इस पूरे चैप्टर को एक बार फिर से रिवाइज़ कीजिए और रिवाइज़ करने के बाद अपनी नोटबुक में इसे लिखिए और लिखने के बाद इसे लर्न कीजिए बच्चों। ओके।